मुझे पता है आपके नियत भी मेरे उपर ठेक नहीं है यह क्या बत्तमी जी है बत्तमी जी नहीं राभू जी ससुर जी मुझे पता है कि आपकी बहुत सारी इच्छाए हैं जो आप मार के बैठे हैं मैं चाहती हूँ कि मैं सारी इक्षाम को पुरा करू मुझे पता है सासुजी के जाने के बाद आप बहुत अकेला फिल करते हैं न मैं उस अकेले पन को भरना चाहती है तुभी पता है तुम किस से बात कर रही हो हाँ अपने ससुर से तुम यह नहीं समझ में आ रहा है कि मुझे से कैसा बात करना चाहिए सासुर जी अब आप छुपाईए मत क्योंकि मुझे पता है आपके नियत भी मेरे उपर ठेक नहीं है तो मैं सफोर कर रहे हूं आपको फिर क्यों इंकार करना है और इससे अच्छा मौगा फिर कभी नहीं मिलेगा आपको सोच लो हादो बहुत समझदार होगे यह तो हूं आप से ही सिखी हूं मगर देर से सिखी कास यह पहले ही सिख लिए होती पहले सिख लेती तो मज़ा कहां आता है मज़ा तो अम आएगा ना अच्छा तकरार में ही इकरार है तकरार में ही प्यार है मगर एक बात ध्यान देना यह बात माई पती को नहीं पता चलना चाहिए सर्सूर जी हम बताएंगे नहीं तो पता कैसे चलेगी अब फिर चलें इतिनी जल्दी क्या है एरे भई अब तो अमजन राजी हो गए तो मेरी एक सर्थ है कौन से सर्थ जैसे मैं आपकी जरूरतों को पूरी करूँगी वैसे आप भी मेरी जरूरत पूरी करूँगी मेरा कहने का मतलब यह कि यह पूरी प्रोपर्टी मेरे नाम को आप भी खुश्च मैरे तखली मेरे भरने के बाद तो इस प्रोपर्टी की मालकी तुम्ही लोग होगे ना मुझे लोग नहीं सिर्फ मैं और आपके मनने का वेट नहीं कर सकती है मैं आती लिए अगर तयार हूँ तो आप भी तयार हो जाओ चलो ठीक है मैंने तंगे यह प्रोपर्टी तुम्हारे नाम कर दी मागर मेरा भी सवदा है एक हाथ लो जोजी हाथ दो ठीक है ससुजी रात में मिलते हैं प्रोपर्टी के पेपर के साथ चलेगा कोई बात नहीं चलती हूँ अरो बेटे का हो या बहु का हो चाय खर भुजा छोड़ी पर गिरे या छोड़ी खर भुजे पर गिरे बात तो यह कि है यहां फाइदा तो मेरा ही हो रहा है ना और फिर बहु भी तो जान छेड़क रही तो वाई उसके वदले में उसका तो हक बनता है कि अ बहु कि अ बहु कि अ तो हुआ पाला है अधिके मुतावीब मैं पोपोर्टी कपिपर लिया है कब हो एक हाप लो तुझे हाप लो तुझे हाप दो तो सुझे ठीक है मैं भी वार्दे की पक्की हूँ तो चलो आज की पच्चीश साल पहले वादी फेलिंग आ रही हुझे कास में तुम्हारी बाद पहले मालिया होता है यह प्रॉपर्टी तुम्हें देदिया होता है अक्री इस कादर में रखना है क्या है जो चीज तुम्हें है वो किसी में नहीं था यही दुरुष्य देखना रही है था ना इस चपके नीचे अब नहीं तुम गला समझे रो पेटा यह मुझे ब्लैक मेल करने की कोशिस कर रही है अब बाबुजी जो खेल आप खेल रहा है ना उसके कैप्टन हम है यह सब मेरा पुर्णा जो मैं मेरे कहने के बाद यह आपके पास गई है यह जब पहली मुझे बढ़ाए थी ना तो मुझे बिश्वास नहीं हुआ और सिर्फ इसलिए मुझे आपको रहेंगे हाथों का करना था और सच कहूं न तो मुझे अभी बोचा नहीं हो रहा है जी मुलिशर्ण आधिय सोस कर रिखने आखे यह हुं जी मामद करें पेटा मैं को न वह तो आप अवास करने वाले मैं को मताँ आउइब करने वाले आप लाले ना कि मैं आप लातका पर गल्टी तु मुझे से होगी ज़े ना पेटा आपने सोचा है, कितनी बड़ी गल्टी है यह, किसी को पता दो जाएगा, क्या मैंसे जाएगा बाहर? दुबाना ऐसी गल्टी नहीं होगी, मुझे माफ करते हुआ मुझे इनसे बादी नहीं करना है, मुझे इनसे कोई डिस्क्रेशन नहीं करना, और सॉरी मैं इनके सामने एक पल भी नहीं रह सकता हूँ, चलो हम लोग इस घर से बाहर सलते हैं, सुनो मैं गल्टी होगी, मुझे माप कर दो, ऐसी गल्टी में होगी मुझे से अब, बाबुजी, आपके साथ मैं नहीं रहता हूँ और यह मैं सिर्फ आपके लिए कर रहा हूँ, यह मैं अपने लिए कर रहा हूँ, मैं जबने आपको देखूँगा ना, मेरी आपको फिख जाएगी, मैं जिरा दी में में खावगा मैं, एक चती एक चमबर में हैं, सॉरी बाबुजी, बहुत तुम सम्झाओं ना, चलो, ब खौस के आज में मैं इतना भाए गया था, कि मैं अपना पराया भूल गया, आज उसका प्रणाम यह होगा, कि आज मेरा ही बेटा मेरा साथ छोड़ कर चला गया, एक गुराबे का सहारा था, उभी नहीं यहाँ, मैं क्या हूं लेकि उसके पास जाओं, कैसे माप ही मांगो, अगर एक बार वो मुझे माप कर देता, तो मुझे कभी ऐसी गलती नहीं होती, मैं अपनी गलतियों पे बहुत सा मिंदा हूं, क्या करूं को समझ में नहीं जा रहा है,